सो हेलो एवरीवन, आप लोग का एक नए वीडियो में फिर से स्वागत है। आज हम लोग क्लास टेंथ का दूसरा एक पॉइंट दो का दूसरा नंबर देखने जा रहे हैं। तो class 10th math, यहाँ पे प्रश्नावली लिखना भूल गए, यहाँ पे लिख दे रहे हैं प्रश्नावली एक पॉइंट दो का, एक पॉइंट दो का दो नंबर का सवाल है। हाँ, हम लोग पिछले लेक्चर में एक, ए, एक नंबर का हिसाब बना लिए हैं। तो सेक-, सेकेंड नंबर का क्वेश्चन नंबर एक देखिए, इसको कैसे बनाना। पूर्णांकों के निम्नलिखित युग्मों के एचसीएफ और एलसीएम ज्ञात कीजिए तथा इसकी जांच कीजिए कि दो संख्याओं का गुणनफल एचसीएफ और एचसीएम है। सबसे पहले देखिए हिसाब क्या बोल रहा है, हिसाब बोल रहा है सबसे पहले क्या करना है, एचसीएफ निकालना है, उसके बाद एलसीएम निकालना है। सबसे पहले क्या करना है, एल, एचसीएफ यानी मौसम निकालना है और एलसीएम यानी लौसो निकालना है। मौसो और लौसो निकाल के उ-, उसके बाद क्या करना है, जांच करना है। जांच करने के लिए बोल रहा है, जांच करने के लिए क्या जांच करना है, संख्याओं, दो संख्याओं का गुणनफल एचसीएफ और एलसीएम के बराबर है कि नहीं, यही जांच करना। तो यहाँ पे फर्स्ट क्वेश्चन है छब्बीस और इक्यानवे का, तो छब्बीस का हम निकाल लेते हैं। यहाँ पे छब्बीस और इक्यानवे का हम लोग लौसो निकाल लेते हैं। छब्बीस और इक्यानवे का आप चाहे तो अलग अलग लौसो निकाल सकते हैं, हम एक ही में निकाल देते हैं। तो यहाँ कि-, किससे लगेगा, तेरह से लगेगा, तेरह दूना छब्बीस, तेरह सत्ता इक्यानवे, तो लौसो कितना हो जाएगा, एलसीएम कितना हो जाएगा, तेरह गुना दो गुना सात। अब छब्बीस गुना सात कर लीजिए, सच्चा के बयालीस दस चार, सात कहाँ चौदह, चौदह चार, चौदह चार हो गया अठारह, एक सौ बिरासी हो गया। उसके बाद एचसीएफ निकालेंगे, यानी ये तो एलसीएम निकाले, ये एचसीएफ निकाल रहे हैं हम लोग। कितना मरते लगेगा, छब्बीस, छब्बीस तिया लग जाएगा ना, छब्बीस तिया लग जाएगा अठहत्तर, एक पे चलेगा ग्यारह, ग्यारह में से आठ गया चार, आठ चार ग्यारह, यहाँ आठ आठ में सात गया एक, यहाँ से छब्बीस लगाएंगे, यहाँ छब्बीस में से एक मरतबा लगाएंगे चौदह,
चौदह तेरह नहीं तो छः।
चौदह लगा।
यहाँ पे एक पचास ग्यारह ग्यारह में से आठ गया तीन होगा, सॉरी दो मरतबे तब दो मरतबे लग जाएगा छब्बीस, कट गया।
हाँ। छब्बीस।
तो ये यहाँ पे क्या हो गया, ये हो गया क्या S C F.
C F
S C F कितना निकल गया, तेरह।
तेरह।
अब जांच करना, अब देखो जांच लिखो यहाँ पे, जांच क्या करना है, दो संख्याओं का गुणनफल, दो संख्याओं का गुणनफल बराबर एच सी एफ गुना एल सी एफ। दोनों तरफ बराबर आ जाएगा तो इसका मतलब क्या है, तो जांच सही है। दोनों तरफ बराबर नहीं आएगा तो इसका मतलब जांच गलत है, उसका मतलब आपने जो बनाया है वो गलत है। तो दो संख्याओं का गुणनफल, संख्या दिया हुआ था पहले से, उसी का क्या करना है, गुणनफल मतलब गुना करना है। तो छब्बीस गुना इक्यानवे हो जाएगा, आ, बराबर कितना आ जाएगा, एच सी एफ कितना निकला है,
चल।
तो यहाँ पे गुना करके आप लोग का आ जाएगा तेईस छियासठ। दोनों तरफ इतना ही आ जाएगा, गुना करके आप देख लीजिए, दोनों तरफ आपका सेम आ गया। सेम आ गया तो क्या हो गया, जांच हमारा बिल्कुल सही है, यानी कि हम जो हिसाब बनाए हैं वो बिल्कुल ही करेक्ट है। बस इतना तक ही करके बस प्रूव्ड हो जाएगा।
जो ना अपना पढ़ो।
जांच हम कर लिए। इसी प्रकार आप लोग दो तीन चार हिसाब दिया हुआ है उसको आप कर लीजिए जल्दी से। तो फाइनली आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें ज़रूर बताएं, और ऐसे ही वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं अगले वाले वीडियो में।
पिछले वाले। आगा।